दोस्तों, Pandora Papers अभी रिसेंटली न्यूज में आया है और आगे आने वाले कई महीनों तक ये न्यूज में रहने वाला है। ये कुछ एक प्रकार के पैनामा पेपर लीक जैसा है। 2016 में एक पैनामा पेपर लीक हुआ था, जहां पे दुनिया भर के अमीरों ने ये जो ऑफशोर Tax Havens होते हैं, पैनामा जैसे, मॉरिशस जैसे, यहां पे बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट कर रखा है और उस पैसे को अपनी पेरेंट कंट्री में डिक्लेयर नहीं किया है। क्योंकि अगर वो अगर अपनी पेरेंट कंट्री में उसको डिक्लेयर कर देंगे तो उसको उनके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। इसी पैनामा के बाद एक न्यूज निकल के आई थी कि Sachin Tendulkar, इनकी वाइफ, इनके फादर ने एक पर्टिकुलर कंपनी को रजिस्टर कर रखा था ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स में। तो इस ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड वाली कंपनी को बेच के जो भी पैसा Sachin Tendulkar के पास आया उसके ऊपर इन्होंने टैक्स भर दिया था। तो कुल मिला के जब ये पैनामा पेपर लीक हुआ था तो उस पैनामा पेपर लीक में बहुत इन्फ्लुएंशियल इंडियंस के नाम आए थे, जिसमें से एक Sachin Tendulkar भी थे। अब उस कंटेक्स्ट में एक और लीक यहां पे निकल के आ रहा है जिसका नाम है पैंडोरा लीक या फिर Pandora Papers कह सकते हो। इस Pandora Papers में 12 मिलियन फाइल्स हैं, 1 करोड़ 20 लाख फाइल्स। इन पेपर्स को 600 जर्नलिस्ट ने मिलकर प्रिपेयर किया है। ओवरऑल 117 कंट्रीज से रिलेटेड यहां पे डॉक्यूमेंट्स हैं और यहां पे 14 इंपॉर्टेंट फर्म्स के नाम आ रहे हैं। ये 14 फर्म्स वो फर्म्स हैं जो कि इन हाई नेट इंडिविजुअल्स को मदद करती हैं उनके पैसे को पार्क करने में। तो इंडिया में मान लो आप एक पर्टिकुलर पर्सन हो, आपके पास 500-600 करोड़ रुपए पड़े हुए हैं। देखिए यहाँ पे कम से कम 150 करोड़ की बात तो होगी होगी। हम जैसे ये नहीं कि चलो भैया कल 20,000 रुपए एक्स्ट्रा आ गए तो उस पर टैक्स नहीं देना है तो चलो यहाँ पे किसी ऑफशोर टैक्स हेवन में इन्वेस्ट कर सकते हैं, नहीं, कम से कम 50, 100, 150, 200 करोड़ वालों की ही यहाँ पे बात होती है। तो ओवरऑल अगर इतना पैसा आपके पास है तो ये जो ऑफशोर Tax Havens हैं जैसे ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड, पैनामा, यहां पे आप जाओ और वहां पे जाके किसी एक ऐसी कंपनी के साथ कांटेक्ट करो जो इस प्रकार का काम करती हो। ऐसी 14 फर्म्स के डॉक्यूमेंट जब लीक हुए तो पता यह चला कि इन 14 कंपनियों ने जुगाड़ किया है 29,000 ऑफशोर कंपनीज और ट्रस्ट का। जी हां, दुनिया भर के जो बड़े-बड़े अमीर पैसे वाले लोग हैं उन्होंने इन 14 फर्म्स के थ्रू 29,000 कंपनियां खोल रखी है अपने देश के बाहर। तो यूएस, इंडिया, इन्होंने Tax Havens जैसे कि Panama, Mauritius, Samoa, British Virgin Islands, इस प्रकार की कंट्रीज में 29,000 कंपनी खोल रखी है इन लोगों ने ओवरऑल अपना पैसा बचाने के लिए। और इसमें इंडियंस के भी नाम आए हैं और बहुत प्रोमिनेंट इंडियंस के नाम आए हैं। फॉर एग्जाम्पल Anil Ambani, अगर आप थोड़ा भी न्यूज फॉलो करते हो तो Anil Ambani अपने आप को बैंकरप्ट डिक्लेयर कर चुके हैं। यूके की कोर्ट में इनके खिलाफ केस भी चल रहा है, सुनने में आ रहा था ये बीच में जेल भी जाएंगे। अब इस पैंडोरा पेपर में समझ में आ रहा है कि इनके पास 18 कंपनियां हैं, 18 ऑफशोर कंपनीज हैं। तो इसका क्या मतलब? इसका मतलब है कि जो बड़े-बड़े बिजनेसमैन हैं वो जो भी पैसा कमाते हैं वो पूरा का पूरा पैसा अपने बिजनेसेस में इन्वेस्ट नहीं करते हैं, थोड़ा पैसा थोड़े एसेट्स को वो फॉरेन में प्लेस कर देते हैं और वहां पे कल की डेट में अगर वो बैंकरप्ट हो जाते हैं तो उस पैसे से अपना खर्चा चला लेंगे। और दूसरी बात, जो पैसा फॉरेन में पार किया जाता है उसके ऊपर टैक्स नहीं दिया जाता है। उसी प्रकार से नीरव मोदी की बात की जाए तो नीरव मोदी ने भागने से पहले ही अपने सिस्टर के थ्रू एक ट्रस्ट स्टैब्लिश किया था देश के बाहर। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए जा चुके हैं। कुल मिला के इस Pandora Papers में 300 से ज्यादा इंडियंस के नाम हैं, जिसमें से 60 इंडियंस के बारे में यहाँ पे डिटेल में इन्वेस्टिगेशन की गई है और इस इन्वेस्टिगेशन में इंडियन एक्सप्रेस के जो जर्नलिस्ट हैं वो भी इन्वॉल्व थे। कुल मिला के पूरा का पूरा आर्टिकल आपका इंडियन एक्सप्रेस पे ही दे रखा है और इंडियन एक्सप्रेस ने यहाँ पे चीजें बता रखी हैं कि कैसे इस प्रकार की चीजों को किया गया। जब पैनामा पेपर लीक सामने आया, ओके, 2016 में, उस समय पे समझ में आया कि भाई 20,000 करोड़ प्लस जो अनडिक्लेयर्ड एसेट्स हैं वो इंडियंस ने प्लेस कर रखे हैं फॉरेन में। 2021 तक पैनामा पेपर लीक के बाद इंडियन टैक्समैन इतना पता कर पाया और अब तो आ गया यहाँ पे पैंडोरा पेपर। अब पैंडोरा पेपर की बात की जाए तो पैनामा पेपर लीक के बाद इंडियंस ने बहुत अलग-अलग तरीके ढूंढने हैं अपने पैसे को बाहर पार्क करने के लिए। जैसे कि यहाँ पे Sachin Tendulkar का नाम आया तो नाम आया कि भाई 2016 के बाद Sachin Tendulkar की जो ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में कंपनी थी उसको उन्होंने लिक्विडेट कर दिया। लिक्विडेट करने के बाद उनके जो भी रिप्रेजेंटेटिव हैं वो बता रहे हैं कि उस पैसे के ऊपर Sachin Tendulkar ने टैक्स भी दिया है। तो यहाँ पे ऑथर ये बता रहा है कि ऐसे बहुत से इंडियंस थे, इन्फ्लुएंशियल इंडियंस, जिन्होंने अपने होल्डिंग्स जो थी फॉरेन में उसको बेच दिया और ओवरऑल अपने पैसे को अलग प्रकार से पार्क किया है फॉरेन कंट्रीज में। खास बात यह कि जब आप अपने पैसे को फॉरेन कंट्रीज में पार्क करोगे तो या तो आप कोई ऑफशोर कंपनी खोलोगे या फिर कोई Offshoretrusts खोलोगे, और जो भी कंपनी और जो भी ट्रस्ट आप खोलोगे वो उस कंट्री की जुरिस्डिक्शन में आएगी जहां पे उस ट्रस्ट को खोला जा रहा है। अब समोआ, पैनामा, इस प्रकार की कंट्रीज में होता क्या है कि जो लॉज हैं, टैक्स रिलेटेड लॉज, ये बहुत ढीले हैं, ये ज्यादा परेशान नहीं करते इन्वेस्टर्स को, ओके, और उनके यहाँ पे टैक्स लगता नहीं। तो मान लीजिए किसी, मान लो कल की डेट में मेरे पास 1200 करोड़ रुपए आ जाता है और मैं पैनामा में जाके 1200 करोड़ रुपए पार्क कर देता हूं उनकी इकोनॉमी में, तो उस 1200 करोड़ रुपए के लिए मुझे कितना टैक्स देना पड़ेगा? हार्डली 1 या 2% का टैक्स होता है, ठीक है। कुछ के यहाँ पे तो जीरो टैक्स है, किसके यहाँ पे 3-4% टैक्स है, और अगर वो 1200 करोड़ की इनकम मैंने इंडिया में डिक्लेयर कर दी तो 30% टैक्स लग जाएगा। तो सब लोग जिनके पास एक्सेसिव पैसा है वो वहां पे जाके अपना पैसा पार्क करते हैं। अब इंडिया की जो एजेंसीज है जैसे Central Bureau of Investigation, Serious Fraud Investigation Office, Enforcement Directorate, इनका ज्यूरिसडिक्शन इंडिया के अंदर है, ये बाहर जाके केसेस की इंक्वायरी नहीं कर सकती हैं। और ये जो पर्टिकुलर लिस्ट है ना जिसमें इंडियंस का नाम है, इसमें पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्संस भी हैं, प्रीवियस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ऐसा बोला जा रहा है कि कुछ सीनियर आर्मी ऑफिसर्स भी हैं शायद यहाँ पे, एक फॉर्मर टैक्स कमिश्नर है, रेवेन्यू सर्विस ऑफिसर है यहाँ पे, एक फॉर्मर टॉप लॉ ऑफिसर भी यहाँ पे बताया जा रहा है। एक और रीजन यहाँ पे बताया जा रहा है पैसे को बाहर पार्क करने का, जो बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रियलिस्ट और बिजनेस फैमिलीज है ना, वो एस्टेट ड्यूटी के डर के कारण यहाँ पे पैसा बाहर पार्क कर रही है। 1985 तक इंडिया में एक एस्टेट ड्यूटी लगती थी। अब आप बोलोगे एस्टेट ड्यूटी क्या होती है, तो एस्टेट ड्यूटी में होता यह है कि मान लो किसी फैमिली का एक बहुत बड़ा एसेट है, अब उस फैमिली का सरगना की डेथ हो जाती है तो उस केस में वो एसेट उसके बच्चे के पास चला जाएगा।
तो ये जो एसेट का ट्रांसफर हुआ, ये जो बिक्यूत किया बेटे ने बाप की इनकम को, इसके ऊपर एस्टेट ड्यूटी लगाई जाती थी और ये 85 परसेंट तक होती थी। तो इस एस्टेट ड्यूटी की डर से भी कुछ फैमिलीज और बिजनेसेस अपने पैसे को फॉरेन मार्केट्स में पार्क करते हैं। और ज्यादातर लोग जिन्होंने अपना पैसा फॉरेन मार्केट में पार्क किया है, ज्यादातर फैमिलीज ने अपने ही फैमिली का कोई मेंबर फॉरेन में बैठा रखा है उस देश के नागरिक की तरह। तो वो उस देश का नागरिक होकर सब कुछ अपनी ओनरशिप लेके वहां पे बैठा हुआ है और उस ओनरशिप पे वहां पे उसको कोई टैक्स देना नहीं है, क्योंकि वो टैक्स हेवन है। लेकिन एक्चुअली में वो पैसा इंडियन मार्केट से कमाया गया है और इंडिया में उसका टैक्स नहीं दिया जा रहा है। और इंटरनेशनली बड़े इन्फ्लुएंशियल लोगों के यहाँ पे नाम है, जैसे किंग ऑफ जॉर्डन का यहाँ पे नाम आ रहा है, यूक्रेन, केनिया और इक्वाडोर के प्रेसिडेंट का नाम आ रहा है, चेक रिपब्लिक के प्राइम मिनिस्टर का नाम आ रहा है, पहले जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे टोनी ब्लेयर, उनका यहाँ पे नाम आ रहा है, व्लादिमीर पुतिन जो कि रशिया के प्रेसिडेंट है, उनके अनऑफिशियल मिनिस्टर ऑफ प्रोपोगंडा का यहाँ पे नाम आ रहा है, 130 billionaires India, Russia, United States, Mexico के लोगों का यहाँ पे नाम आ रहा है। तो कुल मिला के आप कह सकते हो कि जो Pandora Papers हैं ये दिखाते हैं कि ऑर्गेनाइज्ड तरीके से टैक्स को बचाने के बहुत सारे तरीके हैं और इन Tax Havens में ऐसी बहुत सी कंपनीज ऑपरेट कर रही हैं जो कि प्रॉपर तरीके से टैक्स बचाने में मदद करती हैं। इस प्रकार के एसेट पार्किंग को तभी रोका जा सकता है अगर इन Tax Havens को खत्म किया जाए, और Tax Havens को खत्म करना बहुत मुश्किल है क्योंकि ये Tax Havens बहुत छोटे होते हैं इलाके में, इनके पास ज्यादा बिजनेस एस्पेक्ट होते नहीं है, तो इन्होंने Money पार्किंग को काफी सस्ता और कन्वीनियंट कर रखा है। तो इनके ऊपर इंटरनेशनल कम्युनिटी जोर डालेगी कि तुम इंटरनेशनल टैक्स लॉज को फॉलो करो, ये जल्दी फॉलो करेंगे नहीं, क्योंकि नॉर्मल कंपटीशन में ये बड़े-बड़े इंडस्ट्रियल नेशंस के साथ कॉम्पीट नहीं कर सकते। तो Samoa, Belize, British Virgin Islands, Panama, इन्होंने ये तरीका निकाला है अपने देश में फॉरेन करेंसी बुलाने का। अभी Pandora Papers के बारे में और भी बहुत सी न्यूज आएंगी। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा अपडेट इंडियन एक्सप्रेस का आपके साथ डिस्कस किया। I hope आपको पसंद आया हो दोस्तों। ज्यादा से ज्यादा लोग साथ इस वीडियो को शेयर करिए। आप अपनी व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। इंस्टाग्राम पे चाहिए तो फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। It is specifically very helpful. Good bye.